यह हैं मार्केट में मिले वाली 100 रुपर की चोकोलाबा केक अब चलो देते हैं घर पर इसी चोकोलाबा केक को बनाने में कितना खर्च होता है तो पहले हमें डेरी मिल्क को दूद मिक्स करके अच्छे से मिल्ट करना है अब जो हमारा चोकलेट बिस्किट है उसको ऐसे क्रश कर लेना है फिर मिल्क डाल कर तिक पेस्ट चैसा बनाना है और थोरह सा बेकिंग सोडा भी डालना है कंटेनर में पहले ही यह वाला मिक्स्ट डाल दो थोरह सा फिर उसके उपर अपना जो चौकलेट मिल्ट की वा हुआ था उसको डालना है और अगेन उपर से बैटर वाला जो हमारा पेस्ट है उसको एचे से डाल देना है अब मैंने लिया एक बड़ा सा गमला और इसके उपर मैंने पलेट टाइप रखा है और फिर कंटेनर को रखा है और उपर से ढग देना है अब बस 15 मिनिट बाद ही आपका केक बन जाएगा सच में मुझे देखकर यकीन नहीं हो रहा था कि ये मैंने बनाया है मतलब लगबक 30 रुपे के अंदर आप घर पर ही चोकोलावा केक बना सकते हो